वेलकम लेट इस सी प्रैक्टिस सेट 51 बेश डे फॉर्मुले पे A प्लस B A माइनस B A प्लस B A माइनस B का फॉर्मुला है A स्क्वार माइनस B स्क्वार यह फॉर्मुले में हमें बहुत अच्छे से याद होना चाहिए कि यहाँ पे A प्लस B मल्टिप्लाई बाई A माइनस B है तो यह दोनों प्रैक्ट को मल्टिप्लाई करने पर यह आंसर आता है मतलब यह इसका फॉर्मुला फॉर्म होगा तो A प्लस B A माइनस B is equal to A square माइनस B square ऐसे तो हमें question यह format में दिया होगा हमें ऐसे इसका solution find करना है तो practice set 51 based है यह formula पे तो let us begin and see यहाँ पे first question use the formula to multiply the following हमें formula use करना है और यह दोनों को multiply करना है तो जैसे यहाँ पे A plus B A minus B को multiply किया था तो यह उसका solution था वैसे यहाँ पे X plus Y और X minus Y को multiply करना है तो उसका solution क्या होगा formula use करके हमें solve करना है direct multiply नहीं करना है formula apply करना है क्यूंकि यह chapter formula base दे तो formula के base पे हमें solve करना है तो let us see the first question X plus Y X minus Y so our first question is X plus Y X minus Y तो formula यहाँ पे apply होगा A plus B and A minus B is equal to A square minus B square तो यहाँ पे मैंने formula लिख लिया है अब यहाँ पे question फिर से मैं formula के बाद में लिख रहा हूँ जैसे X plus Y A plus B के जगह x plus y हो जाएगा और A minus B के जगह पे x minus y तो यहाँ पे जैसे A plus B A minus B का A square B square बना है वैसे ही यहाँ पे x square हो जाएगा minus और B के जगह पर B square हो जाएगा ऐसे मतलब y square तो यहां पे जो हमारा solution होगा वो होगा x square minus y square ऐसे तो this will be our solution तो this will be our answer ऐसे हमें solve करना है I hope you got this के कैसे मैंने solve किया x plus y x minus y को formula apply करना है formula apply करके a का value x हो जाएगा और b का value y तो a के जगह पर x आएगा b के जगह पर y मतलब a square मतलब x square b square मतलब y square minus minus formula में फिर इसको ऐसे further तो this will be our answer तो इसका solution यह है let us see the second question our second question is 3x minus 5 और 3x plus 5 तो this is our second question second question कैसे solve करते हैं तो let us see the second question so second question 3x minus 5 3x plus 5 सबसे पहले formula लिख लेते हैं a plus b a minus b formula will be a square minus b square ऐसे अब यहां पर जैसे एक के जगह पर 3x आ रहा है तो a का where a is equal to 3x हो जाएगा मतलब a के जगह पर हम 3x apply करेंगे और b के जगह पर हम 5 use करेंगे तो वहां पर जैसे for example यहां पर मैं side में लिखके रख रहा हूं जैसे for example a is equal to 3x and b is equal to 5 ऐसे तो यह मैंने a के जगह पर 3x use करना है और b के जगह पर 5 तो यहां पर यह question I am writing again तो यहां पर question हो गया 3x minus 5 और 3x plus 5 तो जैसे यह formula था a plus b a minus b वैसे बिलकुल यह है a minus b और a plus b सिर्फ bracket आगे पीछे हुआ है तो उससे कुछ नहीं होता है तो यहां पर multiplication है तो bracket आगे पीछे हो सकता है तो इसका solution क्या होगा जैसे a a square होगा तो a के लिए 3x आएगा तो 3x square ऐसे minus b के लिए phi आएगा b का value हमने यहां लिए phi तो b के लिए phi आएगा तो मतलब phi square तो यह question था और यह इसका solution है मतलब यह हमारे पास question है और यह इसका solution है कैसे हो रहा है formula जैसा था बिलकुल वैसे ही formula पे apply करना है values a के जगए 3x तो 3x square हो गया वैसे b के जगए पे 5 तो b 5 square हो गया ऐसे और minus के जगए पे minus अब इसे solve करते हैं यह square दोनों को मिलेगा 3 को मिलेगा तो 3 3s हो जाएगा मतलब 3 multiply by 3 तो 3 3 जा 9 तो यह हो गया 9 और x को मिलने पर x square ऐसे तो यह हो जाएगा 9 x square minus ऐसे 9 x square हो गया अब यहाँ पे 5 को square मिलने पर 5 25 हो जाएगा 5 25 तो यहां पर answer आएगा 25 तो this will be our answer ऐसे हमें answer find करना है यह question है और यह इसका answer है इसको हमने square को जो है वो हमने bracket open कर लिया है तो यह square दोनों को मिल गया है वैसे यहां भी bracket open किया है तो यह square 5 को मिल गया तो 5 square मतलब 25 होता है 5 25 ऐसे तो this will be our answer ऐसे हमें solve करना है I hope you getting this बहुत बच्चे कमेंट करते हैं कि उनको समझ नहीं आ रहा है तो वीडियो को एक दो बार देखना होगा you will get it या तो फिर book side में रखकर on the time साथ ही साथ में solve करना होगा तो then you will get it let us see the next question third question our third question is a plus 6 and a minus 6 a plus 6 and a minus 6 a plus 6 और a minus 6 पे same formula अप्लाएगा क्योंकि एक plus एक minus है और यहां पे a और a starting में भी है तो यह same formula अप्लाएगा a plus b और a minus b तो इसका solution है a square minus b square ऐसे अब यहां पे a के लिए हम a के लिए हम a को use करेंगे and b के लिए b के लिए हम 6 use करेंगे b के जगा पर 6 तो in this way मैं फिर से यहां पे formula question लिक रहा हूँ a plus 6 and a minus 6 अब a के जगा पर a के जगा पर a ही आएगा तो a square as it is minus b के जगा पर 6 आएगा b के जगा पर 6 तो 6 square ऐसे अब इसे solve करते हैं जैसे a square मतलब a square हो जाएगा minus 6 square मतलब 6 multiply by 6 तो 6 6 तो 36 होता है तो 6 square मतलब 36 ऐसे तो this हो सकते हैं you can follow your school teacher वैसे step पे लिख सकते हैं नहीं तो फिर I'd shown you everything कैसे solve करना है तो यह step भी follow कर सकते एक दम perfect और easy working note side में बनाना है ऐसे solve करना है यहां पे यह लिखना जरूरी नहीं है यह बस information based लिखा है directly solve करना है एक वैल्यू ए रहेगा 6 6 के जग बी का वैल्यू 6 हो जाएगा क्योंकि 6 के जगह पर बी है तो आगे इसको further ऐसे solve करना है let us see the next question fourth question our fourth question is fraction form में है x upon 5 plus 6 x upon 5 minus 6 so same formula apply a plus b a plus b and a minus b is equal to a square minus b square यहां पे a के जगह पर x upon 5 है तो side में हम लिखते रख रहे है a is equal to x upon 5 and b is equal to b के जगह पर 6 है तो b is equal to 6 ऐसे अब इससे solve करना है तो फिर से question लिख रहा हूं यहां पे x upon 5 plus 6 फिर उसके बाद में x upon 5 minus 6 is equal to इसका solution तो यहां पे a के जगह पर x upon 5 आएगा मतलब x upon 5 whole square minus b के जगह पर 6 आएगा तो 6 the whole square ऐसे तो x को square मिलने पर वो हो गया x square 5 को square मिलने पर bracket open हो रहा है तो 5 को square मिलने पर 5 5 जा 25 ऐसे minus 6 को square मिलने पर 6 6 जा 36 36 36 s बहुत से बच्चे मिश्टेक करते हैं कि वो 36 जा 36 लेने के बाद भी यहां square लिख लेते हैं तो यह रॉंग हो जाएगा क्योंकि तुमने 6 6 जा ले लिया है तो 6 6 जा 36 हो गया तो आप 36 square ऐसे नहीं लिखना है यह wrong होगा तो हमें याद रखना है कि 6 6 जा 36 हो चुगा है तो यह square ने डालना है x को square दिया तो x square हुआ 5 को square दिया तो 25 हो गया in this way this is our solution ऐसे हमें solve करना है so I had shown you the fourth question कैसे solve किया simple और easy है next देखो यहाँ पर textbook में fourth question I had shown you question number 1, 2, 3 and 4 next उसके बाद में use the formula and find the value यहाँ पर numbers दिये बड़े numbers को multiply करना है but हमें ऐसे normal multiplication नहीं करना है हमें formula apply करके तो कैसे करते है let us see the first question first question 502 multiply by 498 502 multiply by 498 तो जैसे formula apply करना है तो इसको formula format में हमें question को frame करना होगा तो यह कैसे हो जाएगा जैसे 502 है तो हमें reverse जाकर round figure लेना होगा तो 502 501 फिर 500 तो हो जाएगा 500 plus 2 ऐसे तो हमने 502 को यहाँ पर formula format में बनाया है next है multiply by मतलब दूसरा bracket 498 को भी हमें round figure चाहिए तो 498 के आगे count करना है 499 500 तो यहाँ पर भी 500 हमें a plus b और a minus b a plus b a minus b करने पर होता है a square minus b square ऐसे a square minus b square हम अब हम एक के जगह पर एक के जगह पर हम 500 लेंगे एक के जगह पर 500 एक के जगह पर 500 और a के जगह पर हम 2 लेंगे तो यहाँ पर तो यहाँ पर फॉर्मूले में देख सकते हैं के S, देख सकते हैं कि कैसे इसको मैंने formula में form किया है, तो ऐसे A के जगा पर 500 square, B के जगा पर 2 square, 500 square करना है, तो कभी भी 00 की multiplication बहुत इसी होती है, तो 500 square मतलब 5 square मतलब 5 5, 5 5 25, 25 लिखना है, फिर इसके बाद जैसे 500 multiply by 500 होता है, 500 square मतलब 5 5 25 हो गया, और साथ में 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 0 आ जाएगे, तो यह answer हो जाएगा, मतलब 250,000 हो जाएगा, तो 250,000, ऐसे, माइनस, फिर 2 का square लेना है, तो 2 का square मतलब 2 2s आ 4, ऐसे 4, तो यहां पर मैंने shortcut में कैसे multiply करना है, वो बताया है 5 square मतलब 500 into 500, मतलब 5 5 25, फिर बचे वे 0, पीछे attach कर देना है, तो ऐसे answer हो जाएगा, अब इसे subtract करना है, क्योंकि आपर minus 4 बोला है, मतलब 250,000 minus 4, 250,000 minus 4 करना है, यहां पर side में, बहुत से बचे को subtraction properly नहीं आता है, तो उनको अच्छे से subtraction आना चाहिए, ऐसे subtract करेंगे, 0 minus 4 नहीं होगा, बाजू से borrow करो, यहां 10, फिर यहां पर 9, यहां पर 10 होगा, फिर 9, फिर 10, 10 minus 4, 6, फिर यहां पर 9, 9, 9, यहां पर 5 से हमने carry borrow किया था, तो if I guess 4 बज गया, यहां पर 2, तो 26, so this will be our answer, 2,49,996, ऐसे हमें इसका value find करना है, I had shown you के कैसे मैंने 502 multiply by 498 किया, formula base पे, formula के base पे solve किया, और we got the answer, ऐसे हमें solve करना है, I hope you got this, let us see the next question, so our second question, 97 multiply by 103, 97 के लिए मुझे round figure चाहिए, तो 97 के आगे count करो, 98, 98, 99, 100, तो 3 add हो रहा है, तो 90, 100 हमें लेना होगा, 100 minus 3 करते हैं, क्योंकि हमें round figure चाहिए, तो 100 लेना होगा, 100 minus 3 करना पर 97 आ जाएगा, next उसके बाद, जैसे हमने यहाँ पर 103 देखा है, तो यहाँ reverse जाना होगा, 103, 102, 101, तो reverse जाने पर 100 मिल रहा है, तो 100 plus 3, ऐसे, ऐसे formula हमारा form होना चाहिए, 100 minus 3 करने पर 97 आ रहा है, और एक minus वाला बनना चाहिए, एक plus बनना चाहिए, और दोनों जगा पर आगे और पीछे में same number match होने चाहिए, तो ही formula apply हो पाएगा, अब formula a plus b, तो formula है a plus b, a minus b is equal to a square minus b square, ऐसे, अब हमको मालुम है कि a के जगव पर 100 आएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा, 100 square minus b के जगव पर 3 आएगा, तो यह हो जाएगा, 3 square, ऐसे, अब इसे solve करना है, 100 square मतलब 100 multiply by 100, तो 100 multiply by 100, 1, 1 is a 1, और 4, 0 attach, 1, 2, 3, 4, यह shortcut form है multiplication का, जब 100,000 multiply होता है, तो ऐसे multiply कर लेना है, तो 10,000 मिल गया, minus 3, 3, 3 is a क्या होगा, 3 square है, मतलब 3, 3 is a 9, तो 9 आगया, अब हमें minus करना है, मतलब 10,000 minus 9, 10,000 minus 9, हम side में working में solve करेंगे, अगर हमें direct लिया आता है, तो direct में लिख सकते है, 91, will be our answer, yes, तो ऐसे मने question number second solve कर लिया है, this is our value, तो ऐसे multiply करना है, formula यूज करके और value लिखना है, I hope you got this, कि कैसे मने solve किया, let us see the next question, third question, third question में भी हमें value find करना है, वैसे ही हमें एक round figure चाहिए होगा, जैसे हम यहाँ पर say reverse count करेंगे, यह 54 है, तो 50 plus 4 करना होगा, 50 plus 4, वैसे ही यहाँ भी 46 है, तो आगे count करना होगा, आगे जाने पर 47, 48, 49, 50, तो आगे जाने पर 50 मिलेगा, तो 50 minus 4 करना होगा, 50 minus 4 करने पर 46 आजएगा, और 50 plus 4 करने पर, तो 1 plus 1 minus का format बैट रहा है, तो वही same formula अपला है, a plus b, a minus b, a plus b, a minus b is equal to a square minus b square, formula use होगा, a के जगा पर 50 आएगा, a के जगा पर 50, तो यहाँ पर 50 square, b के जगा पर 4, तो यहाँ पर 4 square, ऐसे है, अब यहाँ पर 50 square लेना है, 50 square मतलब 50, multiply by 50, तो 5, 5, 25 और यह 2, 0 पीछे attached, तो हो जाएगा, 2,500, minus 4, 4, 16, तो यहाँ पर 16 आजए, दोनों को subtract करना है, तो side में subtraction, working note में subtraction करना है, minus 16 ऐसे, 0 minus 6 नहीं हो पाएगा, बोरो करो, यहाँ से 1 यहाँ 4 बचाए, यहाँ 9, यहाँ पर 10, 10 minus 6, 4, 9 minus 1, 8, यहाँ पर 4, और यहाँ पर 2, as it is, यहाँ पर हमें 2484 मिल रहा है, subtraction के बाद, तो answer will be 2484, यहाँ 4, ऐसे, this will be our answer, ऐसे हमने answer find किया, तो this is our third question, कैसे किया, बहुत easy or simple है, नहीं समझ में आ रहा है, reverse जाओ वीडियो को देखो, देखने पर ही समझ में आएगा, इससे और कोई simple method नहीं है, सबसे easy or simple method है, let us see the next question, last question, fourth question है practice set का, यहाँ पर 98 है, तो हमें round figure चाहिए, तो आगे जाना होगा 98, 99, 100, तो यहाँ पर हो जाएगा 100 minus 2, और यहाँ होगा 100 plus 2, 100 plus 2, ऐसे, यह 100 minus 2, 98, 100 plus 2, 102, ऐसे हो गया, अभी इसे formula पर based है, तो a plus b, a minus b, formula क्या है, a square minus b square, ऐसे, तब हमें apply करना है, a के जगा पर 100, तो 100 square, minus b के जगा पर 2, तो 2 square, ऐसे, तो 100 into 100 करने पर 10,000 आ जाएगा, minus 2, 2 is a 4, तो यहाँ पर 4 आएगा, sabrack कर लेना है, 100, मतलब 10,000 minus 4 करना है, तो you will get answer minus करने पर, 9,996 will be our answer, side में working note में sabrack करना है, अगर directly आता है, तो directly लिख सकते हैं, क्योंके 4 minus हो जाएगा, तो 996 बचेगा, तो 9,996 will be our answer, in this way, this is our fourth question, तो हमने इसको solve कर लिया है, तो I had shown you all the questions of practice set 51, सारे questions solve किये, क्योंके छोटा practice set था, तो सारे questions I had shown you, thank you for watching, don't forget to subscribe, share with your friends, thank you all, take care.